नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने सक्सेस YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी या फिर आप कह सकते हैं जो भी B A B S C B com के जो छात्र हैं, जिनकी परीक्षा सेशन 2021 व 22 के सेशन में होने वाली है, या फिर आप सेमेस्टर वाले छात्र हों या फिर वार्षिक वाले छात्र हों, सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। और जिन भी छात्रों की परीक्षा सेशन 21 और 22 में है, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप को हम बताने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। और ये क्वेश्चन पिछले कई सालों में कई बार रिपीट भी हुए हैं और इस बार भी 90% चांसेस हैं कि क्वेश्चन रिपीट ही होंगे, जो मैं आपको बताने वाला हूं। तो ध्यान से कि क्वेश्चन समझेंगे तो आप लोग, I hope आपको पूरी तरह समझ में आएगा। इस चैनल के माध्यम से दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से B A B S C B com के सभी छात्रों के मॉडल क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे। बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं B A second year Hindi model question के बारे में। जो इससे पहले जो वीडियो हुई थी वो बी ए फर्स्ट ईयर वालों के बारे में हुई थी, लेकिन आज की इस वीडियो में बात करेंगे B A second year Hindi model question के बारे में। टॉप लेवल के क्वेश्चन मैंने रखे हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। चलिए बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। ये सारे क्वेश्चन आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं, अगर आप लोग अच्छे समझ के और अच्छे से इसका क्वेश्चन आंसर सहित अगर आप लोग रट के या फिर समझ के जाएंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और काफ़ी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ये सारे क्वेश्चन आप सभी को मालूम है कि BA Second Year में लिखित परीक्षा होती है, यानी कि ये जो क्वेश्चन आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ मैं, ये सब अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, ठीक है। तो अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन का मतलब ये होता है कि एक क्वेश्चन होता है उसके शॉर्ट आंसर, यानी कि लगभग 100 शब्दों में उसका आंसर आप लोगों को देना होता है। तो हम पूरे बात करेंगे जो भी टॉप लेवल के लघु उत्तरीय क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले, वो उनकी बात करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि कामायनी किस युग की रचना है। तो ये बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आप सभी को मालूम है कि कामायनी किसकी रचना है और किस युग में रचना इसकी हुई है। इसके बारे में आप लोग अपने क्वेश्चन, जो भी आपने क्वेश्चन बैंक खरीदी या बुक है आपके पास या फिर इंटरनेट के जरिए सर्च कर लीजिएगा कि कामायनी किस युग की रचना है और कामायनी किस कवि की कृति है। ये सब आप लोग खुद से रिसर्च करेंगे। मैं इसमें इस वीडियो में किसी का भी आंसर नहीं बताने वाला हूं, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो शायद नेक्स्ट वीडियो से मैं क्वेश्चन और आंसर सहित भी उसका वीडियो बनाऊं, क्योंकि ये लघु उत्तरीय, सॉरी ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, इनमें थोड़ा टाइप करना पड़ेगा आंसर, थोड़ा उसमें टाइम लगेगा, ठीक है, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं जो मैं टिक करा दूं। तो ये क्वेश्चन आप रट के जाइएगा इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज परिवार से पंत जी का घनिष्ठ संबंध था। ऐसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगले सेकेंड ईयर वाले छात्र ध्यान देंगे, ठीक है, सेकेंड ईयर वाले, किस राज परिवार के पंत से, सॉरी किस राज परिवार से पंत जी का घनिष्ठ संबंध था। तो आप लोग इंटरनेट पर रिसर्च करना है, फिर क्वेश्चन बैंक है या बुक है तो उसमें भी आप लोग रिसर्च कर लीजिएगा, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राम कथा पर आधारित निराला की रचना का नाम बताइए। तो ध्यान दीजिए, इसमें क्वेश्चन का मतलब ये कि राम कथा पर आधारित निराला जी की जो, यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराली की जो रचना है उसका नाम बताइए। लेकिन रचनाएं तो इनकी बहुत हैं, लेकिन जो राम कथा पे आधारित है उसका आप लोगों को बताना है, ठीक है। तीन नंबर क्वेश्चन, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा और इसका आंसर रिसर्च कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि नई कविता के प्रमुख कवियों का नामोल्लेख कीजिए। मैं गारंटी के साथ दोस्तों ये कह दूं, क्योंकि मैं पिछले चार साल के एक्सपीरियंस से, क्योंकि उससे पहले भी मैं जानकारी मुझे प्राप्त होती थी, जानकारी है, लेकिन पिछले चार सालों से मैं यूट्यूब पर हूँ और पिछले चार सालों से मैं यही सारी वीडियो बना रहा हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन होते हैं जो मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि आप सभी को मालूम है कि इस चैनल के फैमिली करीब करीब दो लाख पूरी होने वाली है, यानी कि एक लाख पचहत्तर हज़ार या चौहत्तर हज़ार के करीब इस, इस करंट इस टाइम पर हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं। तो उनको कुछ ना कुछ बेनिफिट या उनको कुछ ना कुछ इस चैनल के माध्यम से जानकारी मिलती है, उनको कुछ ना कुछ हेल्प मिलती है एग्जाम से संबंधित क्वेश्चन के बारे में, तभी वो हमसे जुड़े हैं, ठीक है। तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि नई कविता से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं, आप लोग अपने क्वेश्चन बैंक में या फिर बुक में रट के जाइएगा, सात से आठ नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे, इससे ज़्यादा ही हो जाएंगे, ठीक है। तो नई कविता के प्रमुख जो कवि हैं उनका आप लोगों को नाम लिखना है कि कौन-कौन से नई कविता के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। तो इस पर आप लोग ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आप लोग इसका स्क्रीनशॉट या फिर नोट डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल के हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अज्ञेय जी का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। तो अज्ञेय जी का जो संक्षिप्त परिचय आप लोगों को ये देना है कि आप सभी को मालूम है अज्ञेय जी, इनका पूरा नाम आप लोग इंटरनेट में सर्च करेंगे या फिर आप लोग अपने क्वेश्चन बुक में देखेंगे तो इनका पूरा नाम मिल जाएगा। हालांकि इनका पूरा नाम आप लोग को कमेंट सेक्शन में बताइए, देखते हैं किन छात्रों को मालूम है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में आप सभी को मालूम होगा होगा, ठीक है। तो इनका संक्षिप्त जीवन परिचय का मतलब ये हुआ कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, किस सन में हुआ था, इनके माता पिता का क्या नाम था और इनकी प्रमुख कृति क्या थी, ठीक है, और इनका देहांत या फिर इन्होंने अपने जीवन काल में क्या अच्छा काम किया या फिर इन्होंने किन कृतियों की रचना की जो प्रसिद्ध हुई हैं। बस संक्षिप्त का आंसर इसी तरह देना है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, कुल मिला के सौ वर्ड में इनका आंसर देना है, तो ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि छः नंबर क्वेश्चन है कि प्रयोगवाद का प्रवर्तक किसे माना जाता है। तो प्रयोगवाद से भी संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। तो प्रयोगवाद का वाद का प्रवर्तक कौन किसे माना जाता है, प्रयोगवाद युग, ठीक है। क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग को मालूम है तो कमेंट में जरूर बताइएगा। प्रयोगवाद का प्रवर्तक किसे माना जाता है, प्रयोगवाद युग का प्रवर्तक किसे, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है, जो कि कई सालों में कई बार पूछा भी गया पिछले सालों में। लिखा कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो रामधारी सिंह दिनकर का जो जन्म है कब और कहाँ पे हुआ था, इनका ये शॉर्ट में आंसर आप लोगों को लिखना है, क्योंकि ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है।
तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केदारनाथ अग्रवाल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो केदारनाथ अग्रवाल का जन्म किस सन में और किस जगह पर या फिर किस ज़िले में या फिर किस प्रदेश में हुआ था, वो आप लोगों को राइट आंसर लिखना है, ठीक है। फिलहाल इन सभी का राइट आंसर अगर आपको चाहिए कि मैं बताऊँ तो नेक्स्ट वीडियो से मैं कोशिश करूँगा कि जितने भी लघुत्तरीय अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आए उनका सभी का मैं आप लोग को आंसर भी बताऊँ, लेकिन अभी के लिए आप लोग को मैं क्वेश्चन ही बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि टाइम ज़्यादा है नहीं और टाइम अगर मैं डिटेल में जाऊंगा तो टाइम लॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केदारनाथ अग्रवाल की रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो केदारनाथ जी की जो अग्रवाल की जो रचना है उनको नाम लिखना है, ठीक है। एक एक पॉइंट करके आप लोगों को लिख देना है कि केदारनाथ जी की प्रमुख जो रचनाएं हैं वो निम्नलिखित हैं। उसमें आप लोग पॉइंट वाइज लिखेंगे कि ये रचना है इनकी, ये रचना है, ये रचना, इधर पॉइंट वाइज लिख देंगे, ठीक है, इस तरह लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि टेन नंबर क्वेश्चन है, लिखा कि बादल को निराला ने क्या कहकर संबोधित किया था। तो ये क्वेश्चन जो है वो निराला जी के एक कृति यानी एक कह सकते हैं एक रचना से लिया गया है। वहाँ पर बादल को निराला ने क्या कहा था, वहीं से क्वेश्चन लिया गया है। तो क्या कहा था अगर आप लोग डिटेल में पढ़ेंगे तो आप लोग को खुद ही मालूम हो जाएगा। फिलहाल ये कोई टॉप क्वेश्चन लेवल में से क्वेश्चन में से एक नहीं है, लेकिन पूछ लिया गया था एक बार, तो वही मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि पंत जी का कौन सा महाकाव्य लोक जीवन का महाकाव्य है। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है, ठीक है। तो पंत जी का कौन सा महाकाव्य लोक जीवन का महाकाव्य है, तो ये आप लोग गूगल पे सर्च करेंगे या फिर आपके पास क्वेश्चन बैंक है, बुक है, उसमें सर्च करेंगे मिल जाएगा। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप लोग रट के या फिर याद करके जाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बारह नंबर क्वेश्चन है कि पंत की काव्य भाषा पर प्रकाश डालिए। पंत की इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को इस प्रकार देना है, ठीक है। पंत जी की यानी पंत जी हैं, ठीक है, उनकी काव्य भाषा पर प्रकाश, उनकी जो काव्य भाषा है उस पर प्रकाश डालने का मतलब यह है कि उनकी जो काव्य भाषा है उस पर थोड़ा आप लोगों को संक्षिप्त में लिख देना है कि इनकी काव्य भाषा ऐसी थी और ये ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, थोड़ा सौ वर्ड में आप लोगों को लिख देना है सौ शब्दों में, ठीक है। तो ज़्यादा डिटेल में मत जाइएगा कि प्रकाश डालने का मतलब कि प्रकाश ही डालें, बस उसके काव्य के भाषा में आप लोगों को सौ वर्ड में लिखना है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैथिली शरण गुप्त की प्रमुख रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो आप लोग समझ गए होंगे मैथिली शरण गुप्त जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं वो लिख देना कि मैथिली शरण गुप्त जी की प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित हैं, तो उसमें पॉइंट वाइज करके आप लोग नाम लिख दीजिएगा कौन कौन सी कृतियाँ हैं, ठीक है, ऐसे आंसर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कामायनी के अंतिम सर्ग का क्या नाम था। तो बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में कामायनी से संबंधित बहुत ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो रट के जाइएगा जितने भी कामायनी से संबंधित क्वेश्चन बनते हैं। तो कामायनी के अंतिम सर्ग का क्या नाम था वो आप लोगों को लिखना है, ठीक है, ये रहा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि प्रगतिवाद कब से कब तक माना जाता है, यानी कि प्रगतिवाद युग जो है वो कब से कब तक माना जाता है, ये आप लोगों को लिखना है सन डाल के कि ये इस ईस्वी से इस ईस्वी तक माना जाता है या फिर इस डेट सन से इस डेट सन तक माना जाता है, ये आप लोगों को लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की पुत्री का क्या नाम था। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के आप लोग लेसन में जाएंगे, उनके पाठ में जाएंगे तो आप लोगों को उनके बारे में मिल जाएगा कि श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की पुत्री का क्या नाम था। तो ये भी कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एग्जाम में पूछा गया था पिछले दो तीन साल पहले, तो वही मैं इस वीडियो में रखा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमित्रानंदन पंत का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो सुमित्रानंदन पंत जी हैं, उनका जन्म कब और कहाँ पर हुआ था, सन और आप लोगों को स्थान लिखना है, ठीक, कमेंट में, या फिर आप लोग कमेंट में तो लिखना ही अगर आप मालूम है तो आपके एग्जाम में जब आएगा तो इसी तरह लिख दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निराला जी के कवि जीवन का प्रारंभ किस कविता से हुआ है। तो निराला जी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जो कवि जीवन प्रारंभ हुआ है किस कविता से हुआ है, उसका नाम लिखना है और उसके बारे में थोड़ा लिख देना है, ठीक है, कि ये कैसे हुआ और कैसे इनके जीवन में यानी कि प्रारंभ इन्होंने किया, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में सब वर्ड में लिख देना है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग का नामकरण किस के नाम पर किया गया था। तो द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर किया गया था, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताता, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग को मैं दो, दो ऑप्शन दूंगा, एक हजारी प्रसाद द्विवेदी, एक महावीर प्रसाद द्विवेदी। दो में से किन के नाम पर इसका नामकरण किया गया था, ये आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा इसका आंसर, ठीक है। दो ऑप्शन इनमें से कौन सा राइट आंसर होगा ये आपको बताना है। महा, ठीक है, महावीर द्विवेदी जी, ठीक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी में से एक है, ठीक है आंसर, ये आप लोग कमेंट में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि त्रिलोचन शास्त्री का जन्म कब और कहाँ हुआ था। त्रिलोचन जी जो हैं उनका जन्म किस सन में हुआ था और कहाँ पर हुआ था, ये आप लोगों को आपके अगर क्वेश्चन आ गया एग्जाम में तो ये आप लोगों को लिखना होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं, अति लघु उत्तरीय, जो कि पिछले सालों में कई बार रिपीट हुए। इन्हीं में से कुछ ना कुछ, यानी कि मैंने पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन बताए तो इसमें से पाँच छः नंबर के, यानी कि पाँच छः जो क्वेश्चन है ये आपको मैच ज़रूर करेंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। थोड़ा क्वेश्चन घुमा फिरा के भी हो सकता है, लेकिन मैच ज़रूर करेंगे, बीस क्वेश्चन में से चार पाँच तो पक्का, ठीक है। तो I hope top level question आपको समझ में आ गए। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव वैसे कमेंट करके पूछे, उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। किस क्वेश्चन में कुछ पेपर का या फिर किस सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट में जरूर बताएं और Telegram चैनल से जरूर जुड़ें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।